अभी रिसेंट टाइम हमने फ्लिप वाले laptop रिव्यू करे, पहले Lenovo Yoga 9i करा था जो भाई बहुत ही एक्सपेंसिव साइड था। उसके बाद हमने Asus का S14 flip करा जो थोड़ा हायर साइड था। तो मेरे को काफी कमेंट्स मिले कि भैया अंडर 70,000 कुछ ऐसे अगड़म तिगड़म वाले laptop मिलेंगे जो मतलब पीछे की तरफ आड़े टेढ़े हो जाए। मैंने कहा भाई साहब ढूंढते हैं तुम्हारे लिए। तो आज हमारे पास Lenovo का Ideapad Flex 5i और ये laptop अंडर 70,000 का मिलता है, जिसमें laptop हमारा 360 आड़ा टेढ़ा हो जाता है, एस पेन के साथ ही आता है, 1080p Webcam मिलता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी, और भाई बहुत सारी चीजें जो हम सारी वीडियो में कवर करेंगे। सारे शोरूम बता दूंगा, रिव्यू थोड़ी देखोगे तुम। डब्बा को <laughs> खोल लेते हैं। यहाँ पे मिलता है हमारा कुछ ऐसा ब्राउन कलर का बॉक्स, यहाँ मिलेगी Lenovo की बढ़िया सी ब्रांडिंग, बढ़िया सी पैकिंग में निकल जाती है हमारी मेनली डिवाइस। ओहो, फुल प्रोफेशनल लुक भाई साहब। एक 65 वॉट का पावर एडाप्टर मिल जाता है, एक पावर कॉर्ड मिल जाती है, थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत मिल जाएगी। और हाँ भाई, ये Lenovo का प्रीमियम केयर सपोर्ट के साथ ही आता है laptop, जिससे आप रियल लोगों के साथ चैट कर सकते हो, ईमेल में बात कर सकते हो, फोन पे बात कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम आए आपकी डिवाइस के साथ, वो आपको रियल टाइम गाइडेंस देंगे। और इस सर्विस की बाकी बहुत सारी चीजें जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे टॉप लिड हमारे को मेटल की मिल जाती है, साइड में Lenovo की ब्रांडिंग मिलती है कोने में, और यहाँ पे टॉप लिड flex भी ऐसा ज्यादा नहीं है। और इंटीरियर हमारे को प्लास्टिक का मिलता है, और इंटीरियर में भी भाई कोई ऐसा flex नहीं है। और राइट साइड में यहाँ पे भी Lenovo की ब्रांडिंग एज it is बाहर जैसी दे रखी है। और यहाँ पे laptop का वेट डिस्ट्रीब्यूशन इतना अच्छा नहीं है, एक हाथ से नहीं खुलता, दूसरा हाथ आपको लगाना पड़ेगा। और ये खुलने के बाद पूरा पीछे इतना 180 डिग्री तक चला जाता है। एंड ऑब्वियसली भाई 360 वाला laptop है तो पीछे पूरा 360 तक भी ये चला जाएगा। और यहाँ पे हिंजेस हमारे को स्टेबल मिल जाते हैं, स्क्रीन वॉबल हमारे को इतना ज्यादा नहीं मिलता, इतना कम भी नहीं है, मतलब ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है 360 laptop के हिसाब से। और भाई साहब दुबला पतला laptop है, इस laptop का वेट हमारे को 1.6 केजीज के आसपास मिलता है। तो अगर आपको कैरी करना हो, बैग वैग में लेके घूमते हो, ज्यादा ट्रैवल करते हो और पतला laptop चाहिए तो 1.6 केजीज ठीक होता है। ज्यादा हेवियर साइड नहीं, आपके कंधों पर जोर नहीं डालेगा। वेट के मामले में एक हाथ से देखो एकदम कोई दिक्कत नहीं है। और इस laptop की जो थिकनेस है वो 17.4 mm है, तो काफी पतला दुबला सा भी है और दिखने में लगता असली है एकदम प्रोफेशनल। और इस laptop की तकनीकी बातचीत, ये laptop आता है हमारा Intel Core i5 1235U processor के साथ, जो हमारा 10 कोर्स 12 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। दो पी कोर्स मिलेंगे हमारे को, 8 ई कोर्स मिलते हैं इसके अंदर, और मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी 4.4 गीगाहर्ट्ज तक की है इसकी। और भाई जैसे कि 12 जनरेशन सीपीयू के साथ आता है, इसके अंदर पी कोर ई कोर मिलता है अलग अलग। जिनको नहीं पता थोड़ा सा आइडिया दे दूं, जो भी परफॉर्मेंस कोर्स होते हैं ना हमारे, ये हमारे सिंगल कोर परफॉर्मेंस वाले टास्क में ज्यादा काम आते हैं। लाइक आप gaming कर रहे हो या अपने laptop पे एडिटिंग कर रहे हो, फोटोशॉप वगैरह चला रहे हो, उसके अंदर आपके पी कोर्स काम आते हैं, जिसमें laptop आपका तगड़ा काम करता है। और ये पे जो ई कोर्स है हमारे, आपके एफिशिएंसी कोर्स होते हैं, जैसे आपका मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस हो गई, जैसे मल्टीटास्किंग आप कर रहे हो, बैकग्राउंड में टास्क रन हो रहे हैं, वहां पे आपके ई कोर्स काम करते हैं और ये अपने आप असाइन हो जाते हैं आपके डिफरेंट डिफरेंट काम के हिसाब से। और इसकी वजह से ना Battery ऑप्टिमाइजेशन भी बढ़िया हो जाती है, क्योंकि जैसा टास्क होगा वैसे कोर्स असाइन होंगे, तो Battery उस हिसाब से ही कंज्यूम होती है। ई कोर्स में कम लगती है, पी कोर्स में ज्यादा। Intel Iris Xe onboard graphics के अंदर मिल जाते हैं, एट जीबी रैम मिलती है LPDDR4X वाली, four two six six megahertz clock speed वाली। और भाई LPDDR4X है यानी कि सोल्डर्ड रैम है, आप इसको अपग्रेड नहीं कर सकते। इसके अंदर सिक्सटीन जीबी वेरिएंट भी आता है। मैं कहूंगा 2023 में आप सिक्सटीन जीबी वेरिएंट ऑप्ट करना, क्योंकि उसके बाद तो मतलब अपग्रेड का कोई सीन ही नहीं है ना, तो एक ही बार बढ़िया लो। और यहाँ पे मिलती है फाइव वन टू जीबी की जेन थ्री एसएसडी, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप अपने सामने देख सकते हो, और मैक्सिमम वन टीबी तक ये सपोर्ट करता है। वाईफाई सिक्स एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.1 इसके अंदर मिल जाएगा।
और भाई MS Office home and student life time के लिए आपको इसके अंदर मिलता है। ये वाला जो वेरिएंट हम रिव्यू कर रहे हैं ये सेवेंटी थाउजेंड रुपीज का है, जो एट जीबी रैम वाला है, और सिक्सटीन जीबी रैम इसके अंदर सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का मिल जाएगा। एंड यहाँ पे I three में भी मिल जाता है, सिक्सटी टू सिक्स नाइनटी का I three variant है। अगर आपको बहुत हल्के टास्क करने हो तो आप I three भी ले सकते हो। और आपको कौन सा चूज करना चाहिए वो भी आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसके Benchmarks देख लो कि कैसी Performance ये देगा। यहाँ पे सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आप देख सकते हो, seven four seven six multi core and fifteen zero four single core. और ये हमारे गीक बेंच सिक्स के स्कोर है जो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। एंड यहाँ पे पीसी मार्क टेन का स्कोर देख सकते हो आप फोर सेवन वन सेवन, जो कि ठीक ठाक है। एंड उसके बाद क्रॉस मार्क का बेंचमार्क भी आया था जो laptop कंपैरिजन के लिए काफी काम आ जाता है। अब जहां तक मुझे उम्मीद है इस laptop की जो टारगेट ऑडियंस है उनको ये Benchmarks वगैरह समझ नहीं आए होंगे। थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। ये जो Benchmarks है ना मैं हर वीडियो में करता हूँ, आपको laptop कंपेयर करना हो ना बस नंबर कंपेयर कर लेना, हायर is better. और यूट्यूब पर जितने भी रिव्यूज आप देखोगे उनमें भी ये Benchmarks आपको मिलेंगे। तो जो laptop हम रिव्यू नहीं कर पाए किसी और ने कर रखा है तो वहां पे कंपेयर कर सकते हो किसके कैसे नंबर है, वैसी वो Performance देगा। अब ये laptop कर क्या कह सकता है, आप टेन एटी पी लेवल की एडिटिंग इसके ऊपर कर सकते हो, हमने करके देखी थी, कोई ऐसा दिक्कत नहीं आई। फोर के लेवल की भी करी थी, उसके अंदर ये लैग करने लगा था क्योंकि इतना पावरफुल सीपीयू नहीं है इसका। अगर आप I three के लिए जाते हो तो उसके अंदर टेन एटी पी में भी दिक्कत आएगी, कम से कम आई फाइव लेना अगर आपको वीडियो एडिटिंग के लिए चाहिए। और अगर आप Working Professional हो, आपको ऑफिस वाले काम करने हैं, एमएस ऑफिस इसके अंदर मिलता है जो कि अच्छी चीज है इस प्राइस पॉइंट पे। तो यहाँ पे MS Word, Excel, PowerPoint वगैरह सब आराम से हो जाएगा इसके अंदर। साथ में Stylus मिलती है एकदम फुल पेंसिल बाजी दिखा देना आसपास वालों को। और अगर कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट हो, आपको मल्टीटास्किंग करनी है, ओटीटी मूवीज वगैरह देखनी है, उनके लिए भी ये ठीक है। कोडिंग करोगे तो बेसिक लेवल की कोडिंग करा देगा। ऐप डेवलपमेंट की तरफ अगर जाओगे तो डेडिकेटेड जीपीयू वाला laptop लेना, करा तो ये भी देता है बट लेकिन उतना स्मूथ एक्सपीरियंस नहीं कराएगा। और जैसे कि स्टूडेंट और Working Professionals की बात करा था, टेन एटी पी वाला Webcam मिलता है इसके अंदर, तो यहाँ पे कॉल्स वॉल्स मीटिंग्स वीटिंग्स एकदम जबरदस्त। और यहाँ पे इस laptop की Performance को चेक करने के लिए हमने बहुत सारे टैब्स वगैरह यहाँ पे खोल दिए थे इसके ब्राउजर में। और भाई हमने एप्लीकेशन आप देख सकते हो कितनी एप्लीकेशन खोल रखी है, उसके बाद भी ऐसा जिसमें कोई लैग नहीं मिला। थोड़ा बहुत तो जिटर होता ही है क्योंकि एट जीबी रैम के साथ आता है, बट हाँ मल्टीटास्किंग में भी भाई अच्छा खासा ये संभाल के चला गया था। यही तो ब्यूटी है भाई साहब ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर की। और Performance को थोड़ा और खींचने के लिए हमने इसके अंदर गेम टेस्ट भी किए, जिसमें हमने सबसे पहले टेस्ट किया था वैलोरेंट और लो सेटिंग्स पे टेस्ट किया था क्योंकि इतना पावरफुल प्रोसेसर नहीं है ना। और यहाँ पर रेजोल्यूशन हमने रखा था नेटिव, यानी कि जो ट्वेल्व हंड्रेड पी रेजोल्यूशन है, और यहाँ पे हमारे को हंड्रेड प्लस एफपीएस आराम से मिल रहे थे, वन टेन वन ट्वेंटी के आसपास, जो कि इसके प्रोसेसर के हिसाब से ठीक है लो सेटिंग्स पे। एंड ये जो Display है ये सिक्सटी हर्ट्ज वाली है, तो इसके अंदर ज्यादा फ्रेम रेट सिर्फ दिखा रहा है एमएसआई आफ्टर बर्नर में। अगर ज्यादा फ्रेम रेट के मजे लेने हैं तो एचडीएमआई के थ्रू एक्सटर्नल मॉनिटर वगैरह लगा के टेन एट्टी पी वाला बेसिक वैलोरेंट इसके ऊपर खेल सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत है नहीं। फिर हमारा प्यारा दुलारा जीटीए फाइव ने टेस्ट किया, तो भाई साहब क्या फायदा laptop टेस्ट करने का। यहाँ पे भी हम टेन एट्टी पी पे टेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पे सेटिंग्स रखी है वेरी हाई, हाई और नॉर्मल का मिक्सचर, जो इसने बाय डिफॉल्ट उठा लिया था laptop के हिसाब से। एंड यहाँ पे एज एक्सपेक्टेड थर्टी टू forty FPS के आसपास मिल रहे थे, जो कि प्लेबल होते हैं। और अगर इससे ज्यादा एफपीएस चाहिए तो आप सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन कर लेना, तो आराम से आपको फिफ्टी सिक्सटी एफपीएस के आसपास मिल जाएंगे। तो बेसिक लेवल की gaming आप कर सकते हो मीडियम टू लो सेटिंग्स पे, और वो भी थोड़े पुराने टाइम के गेम जो ज्यादा जीपीयू नहीं यूज करते, बेसिक आई जीपीयू पे भी चल जाते हैं। तो आप ऑनलाइन देख सकते हो आई फाइव ट्वेल्व थर्टी फाइव you पे कौन कौन से गेम चल सकते हैं, वो सारे इसके अंदर आप चला लेना यूट्यूब पे वीडियो देख के। और यहाँ पे Ports की बात कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले पावर ऑन ऑफ बटन मिल जाता है, एक फुल साइज का एसडी कार्ड स्लॉट मिल जाएगा, और दो यहाँ पे टाइप ए पोर्ट मिलता है यूएसबी थ्री पॉइंट टू जेन वन वाले, और एक जो ये वाला यूएसबी पोर्ट है हमारा ऑलवेज ऑन वाला है। ऑलवेज ऑन वाला जिनको नहीं पता, इसमें laptop अगर आपका ऑफ भी होगा ना तो इससे आप चार्जिंग आउटपुट ले सकते हो, फोन चार्ज करना हो या ज्यादा हैवी आइटम नहीं, बहुत मिनिमम सा आउटपुट देते हैं।
तो टीडब्ल्यूएस वगैरह चार्ज कर लिया, उस पर काम आता है। और लेफ्ट साइड में हमारे को एक पावर इनपुट पोर्ट मिलता है, एक HDMI 1.4B वाला पोर्ट मिल जाएगा और एक थंडरबोल्ट 4 पोर्ट मिलता है जो हमारा टाइप सी पोर्ट है, और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। और भाई जैसे कि थंडरबोल्ट 4 पोर्ट है तो पावर डिलीवरी के सपोर्ट के साथ ही आता है, टाइप सी से आप laptop चार्ज कर सकते हो और साथ में Display आउटपुट को भी सपोर्ट करता है, तो HDMI से भी Display आउटपुट ले सकते हो और थंडरबोल्ट 4 पोर्ट से भी ले सकते हो। तो एकदम दो Display एक्स्ट्रा लगाओ एक laptop की और स्टॉक मार्केट चला दो भाई साहब। और जैसे कि भाई हमारा 14 इंच का laptop है, यहाँ पे 10 कीलेस Keyboard हमारे को मिलता है और भाई Keyboard की टाइपिंग फील है तो प्रीमियम, और सिंगल कलर बैकलिट Keyboard है, F N plus space bar दबा के तीन लेवल की ब्राइटनेस मिलेगी। तो अगर अंधेरे में यूज करना हो, रात में एकदम कुछ मीटिंग वगैरह या कुछ पर्सनल काम कर रहा हो तो रात में कीज आपको दिख जाएंगी। और जो इसका ट्रैक पैड है उसका साइज मीडियम सा है, फुली क्लिकेबल वाला ट्रैक पैड है, मल्टी जेस्चर को ये सपोर्ट करता है एंड चलाने में ऐसा कोई दिक्कत हुई नहीं। और भाई ये laptop आता है विंडोज हेलो के सपोर्ट के साथ, राइट साइड में यहाँ पे फिंगरप्रिंट दे रखा है जो अच्छा खासा फास्ट काम कर जाता है, इसमें भी कोई ऐसा प्रॉब्लम आई नहीं मुझे। अब आपके laptop का वो भाग जिसको आप सबसे ज्यादा देखते हो, क्या देखते हो? Display भाई साहब 14 इंचेस की Display मिलती है, WUXGA वाली Display, 1920 बाई 1200 इसका रेजोल्यूशन है, और जब ये 1200p वाली है तो 16:10 एस्पेक्ट रेशियो हमारे को मिलेगा। और यहाँ पे कलर गैमेट तो बेसिक है 45% एनटीएससी वाला, लेकिन ब्राइटनेस बढ़िया है, 300 निट्स की ब्राइटनेस के साथ ही आती है और ब्राइटनेस अच्छी खासी है। इंडोर में भी यूज करो, इवन हमने आउटडोर में भी यूज करके देखा, यूजेबल तो थी Display, लेकिन ग्लॉसी वाला पैनल है ना तो आउटडोर में थोड़े ग्लेयर्स वगैरह दिखाई देते हैं एक्सट्रीम सनलाइट में, लेकिन हाँ Display ब्राइटनेस के मामले में अच्छी है। और जिसको 45% एनटीएससी समझ नहीं है, ये बेसिक कलर वाली Display होती है जो आपको मार्केट में 70 टू 80% laptop में सब में मिलेगी, जिसके अंदर आपको कलर्स बेसिक दिखाई देते हैं। एक होता है ना बहुत तगड़े पंची कलर दिखाई दे रहे हैं, वो ओलेड वोलेड Display होगी या 100% एसआरजीबी वाली होगी। ये 45% एनटीएससी है, यानी कि 62 टू 65% एसआरजीबी होगी, जिसके अंदर आप डे टू डे टास्क करना हो, ओटीटी वगैरह देखना हो, कोई कलर एक्यूरेट टास्क आप करोगे ना तो आपको एक्यूरेसी नहीं मिलेगी कलर्स की। लाइक आप क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो, फोटोशॉप आप चला रहे हो, तो उसके अंदर एक्सपीरियंस इतना बढ़िया नहीं रहता। एंड यस ओवरऑल जिस प्राइस पॉइंट पे इसकी Display आती है उस हिसाब से बढ़िया है। भाई touch भी तो है ना, और touch की बात चल रही है, 360 आप इस laptop को घुमा सकते हो और एकदम फुल Stylus के साथ यहाँ पे कलाकारी दिखा दो। हमने इसके अंदर फोटोशॉप भी चला के देखा था, फोटोशॉप भी काफी अच्छा खासा स्मूथ चल जाता है। एंड यहाँ पे Stylus से आपको कोई भी प्रिसाइज काम करने हो वो आप इसके ऊपर आराम से कर सकते हो। नोट टेकिंग वाले आपको काम करने हो वो इसके Stylus से बढ़िया एकदम। हाँ भाई साहब क्या कह रहे थे, क्या एक कढ़ाई पनीर बटर नान <laughs> तो आराम से ऑर्डर वॉर्डर नोट टेकिंग। और इसके Stylus में हमारे को दो बटन मिलते हैं, एक इरेज वाला और एक सेलेक्ट करने के लिए, और प्रेशर सेंसिटिव वाला है इसका Stylus. तो हल्की सी पेंसिल चलाओगे तो पतली लाइन आती है, टाइट करके चलाओगे तो मोटी सी लाइन आ जाती है। और जो इसका Stylus है इसके अंदर Battery डलती है, रिचार्जेबल नहीं है, तो खत्म होगा तो आपको Battery चेंज करनी पड़ेगी। वैसे जल्दी से खत्म नहीं होती, बहुत लंबा चलता है। और इसके Stylus में ना मैग्नेट तो है, laptop में और जगह तो नहीं चिपकता, इस जगह जाके चिपक जाता है, बट वो ऐसे इतनी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट नहीं है, ऐसे घूमता रहता है, तो आपका यहाँ पे ऐसे गिर सकता है हाथ वाथ लगने के बाद ना। लेकिन इसके बॉक्स के साथ ये अटैचमेंट मिल जाती है जो आपके Stylus के ऊपर कुछ ऐसे लग जाएगी, और कैरी करने के लिए इसके टाइप ए पोर्ट में कुछ इस तरीके से आप इसको लगा सकते हो, तो इसमें ऐसा खोने वोने का कोई डर नहीं है। और ओवरऑल Stylus का एक्सपीरियंस अगर बताऊं तो 70,000 का laptop है, उसके हिसाब से Stylus ओके है, मेरे को ऐसा कोई दिक्कत नहीं हुई। जितना एक बेसिक काम इंसान कर सकता है, ज्यादा प्रिसाइज नहीं, वो ये करवा देती है। और जब Display की बात चल रही है, इसकी Display ऐसा नहीं सिर्फ Stylus से चला सकते हो, ये Display 10 पॉइंट मल्टी touch को सपोर्ट करती है, तो आप आराम से अपनी उंगलियों से भी चला सकते हो। कोई सोशल मीडिया स्क्रॉल करना हो या फिर कोई यूट्यूब देखते हुए कुछ, या फिर टैबलेट मोड पे आप अपने लैब पे रख के यूज कर रहे हो, लेट के यूज कर रहे हो, तो उसके अंदर भी इसकी touch काम आ जाती है आपकी उंगलियों से।
और ये इस laptop का Webcam टेस्ट है, इसके अंदर 1080p वाला Webcam आता है। इस प्राइस पॉइंट पे यूजुअली 720p मिलते हैं और 1080p की क्वालिटी आप देख ही सकते हो एंड कलर्स वगैरह भी सही है और यहाँ पे लाइट कंट्रोल वगैरह भी अच्छा है। आपको कैसा लगा आप मेरे को बताओगे नहीं? <laughs>
और इसका Webcam फिजिकल शटर के साथ आता है, तो अगर आप यूज नहीं कर रहे इसको कुछ इस तरीके से बंद कर सकते हैं। भाई आजकल Webcam वगैरह हैक हो जाते हैं, पता लगा तुम बैठे laptop के आगे तुम्हारी सारी हरकतें रिकॉर्ड हो रही, बंद कर दो। Speaker इसके अंदर दो दो वॉट के दो Speaker है, टॉप फायरिंग बने हैं। Keyboard के लेफ्ट राइट में Speaker दे रखे हैं और Speaker ना लाउड नहीं है इतने, बहुत ही बेसिक सी आवाज है, दो वॉट के तो है बट उतनी लाउडनेस नहीं है। एंड यस डॉल्बी ऑडियो के सपोर्ट के साथ ही आता है, तो अगर एक्सटर्नल Speaker वगैरह कनेक्ट करते हो डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करते हैं, ये इवन हेडफोन ही हो गए तो उसके अंदर आप इससे पीक आउटपुट निकाल सकते हो, डॉल्बी के मजे ले सकते हो। एंड इसको टैबलेट मोड पर अगर यूज करते हो तो Speaker पीछे की तरफ हो जाते हैं एंड उसके मामले में भी मतलब सिंगल बंदे के हिसाब से Speaker है, ज्यादा ऐसा लाउड साउंड नहीं है। और जैसे कि पतला laptop है तो Battery ज्यादा वॉट आवर की नहीं मिलती, 52.5 वॉट आवर की Battery है, लेकिन बैकअप बढ़िया देगी थी। यहाँ पर हमने बेसिक यूसेज करा, जैसे इंटरनेट वगैरह चला लिया, थोड़ा बहुत यूट्यूब वगैरह चला लिया, स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी कम रखी थी हमने और Keyboard लाइट ऑफ। उसके अंदर ये छह से सात घंटे का बैकअप दे गया था, जो कि बढ़िया है मतलब थिन एंड लाइट laptop के हिसाब से। और हाँ थिन एंड लाइट है, यू सीरीज का प्रोसेसर है, इसलिए भी Battery बैकअप ज्यादा है। ये प्रोसेसर कम पावर ड्रॉ करते हैं, इस वजह से Battery बैकअप ज्यादा मिलता है laptop से। तो यार ये था इसका पूरा review Lenovo Ideapad Flex 5i का, जो कि हमारा 360 वाला laptop है, Stylus के साथ ही आता है। तो यार सारी चीजें वीडियो में कवर करी थी। अगर आपका बजट सत्तर हजार के आसपास है और आप एक 360 वाला laptop देख रहे थे तो आप ये ऑप्शन कंसिडर करके चल सकते हो। देखो एक तो फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, सिंगल कलर बैकलिट Keyboard है, मतलब जितने भी Working Professionals है, ऑफिस वगैरह जाते हैं, ऑफिस वाला काम करते हैं, एमएस ऑफिस इसके अंदर मिलता है, तो वो लोग इसको कंसीडर करें। ज्यादा हाई एंड टास्क आपको करना है, like four K video editing, gaming वगैरह आपको करनी है, कैजुअल Gaming मैंने आपको दिखाई उतनी ही करवा सकता है। अगर तगड़ी Gaming करनी है या फिर तगड़े टास्क जैसे three D modelling, rendering, architecture वाले काम करने हैं, वो सब इन लैपटॉप्स में नहीं होते, उनके लिए डेडिकेटेड सेपरेट लैपटॉप्स हैं, वो आप फिर हाई Performance Gaming laptop ले जा सकते हो। हम बहुत रिव्यू करते हैं चैनल पे। और बाकी इस laptop के बारे में कुछ भी चेकआउट करना हो, इसका लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। और पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना, एंड पहली बार आया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पे ऑल, बाकी फीडबैक क्वेरी कुछ कमेंट सेक्शन। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।